Hello guys, welcome to my channel. तो मैं आज Deep Night Series के एपिसोड फाइव को एक्सप्लेन करने वाली हूँ। एपिसोड की शुरुआत होता है Deep Night क्लब से, जहाँ पर पुलिस के प्रॉब्लम के चलते कस्टमर नहीं आ रहे थे और इस वजह से सभी बहुत ही ज़्यादा परेशान थे। इधर फ्रे भी सभी को फ़ोन कर रही थी और सब कुछ ठीक करने की कोशिश कर रही थी। तो फ्रे को ऐसे परेशान देखकर मेजी फ्रे को हंसाने की कोशिश करते हुए प्यार से फ्रे को संभालती है। तो फ्रे को भी इस वक्त मेजी का साथ पाकर बहुत ही अच्छा लगता है। अगले सीन में हम देखते हैं पन सेजी को पिछले दिन के पुलिस वाले इंसिडेंट के बारे में बता रहा था और सेजी भी बहुत ही प्यार से पन की बातें सुन रहा था। तभी वहाँ पर केन आता है और फिर से सेजी से फ्लर्ट करने की कोशिश करता है और सेजी को उसके पसंद का स्नैक्स भी देता है। ऊपर से यहाँ पर केन सेजी को बता देता है कि वो सेजी को इम्प्रेस करने की कोशिश कर रहा है। केन की बात सुनकर सेजी हैरान हो जाता है, पर पन को बहुत ही बुरा लगता है। इधर खेम वेला से बात करने की कोशिश करता है, पर वेला खेम को इग्नोर कर देता है। तभी उसे याद आता है कि पिछली रात को वेला ने खेम से कहा था कि खेम उसको जरा भी नहीं समझता, जिसकी उम्मीद उसने खेम से किया था। फिर हम अगले दिन सुबह का सीन देखते हैं, जहाँ पर खेम वेला के घर पे जाता है और वेला की मॉम को उनके कामों में मदद करता है। तो वेला की मॉम इसके लिए खेम को thank you कहता है और खेम से कहता है कि अगर हमारा कोई अपना हमें समझता है तो हमें बहुत ही अच्छा लगता है। तो खेम को वेला की बातें याद आता है, इसलिए वो वेला को लिए खाना लेकर उसके कमरे में जाता है जहाँ पर वेला सोया हुआ था। तो वेला खेम को छत पर लेकर जाता है बात करने के लिए, जहाँ पर खेम वेला से अपने बिहेवियर के लिए माफ़ी मांगता है और उसे ये भी कहता है कि आज के बाद वह वेला को समझेगा। खेम की बात सुनकर वेला भी खेम को सॉरी कहता है, क्योंकि काम के प्रेशर की वजह से वो खेम को ज़्यादा वक्त नहीं दे पाता था। इसके बाद वेला खेम से पैचअप करना चाहता है तो खेम वेला से कहता है, तुम्हें पता है ना मुझसे पैचअप करने के लिए तुम्हें क्या करना होगा। ये कहकर दोनों एक दूसरे को किस करते हैं और सत पर ही वेला खेम के साथ इंटीमेट होता है। इसके बाद जब वेला खेम को बाहर छोड़ने जाता है तो खेम वेला को अपना वॉच पहनाता है और वेला से कहता है, इसके बाद जब भी तुम इसको देखोगे तुम्हें मेरी याद आएगी। ये कहकर खेम फिर से वेला को प्यार से किस करता है। फिर जब खेम घर जाता है तो अपने मॉम को सॉरी कहता है और उनसे ये भी कहता है कि वो अब ये समझता है कि हम अगर किसी चीज़ से प्यार करते हैं तो उसे पाने के लिए और प्रोटेक्ट करने के लिए हम कुछ भी कर सकते हैं। खेम की बात सुनकर फ्रे बहुत ही खुश होती है और खेम से कहती है, बॉयफ्रेंड बनने के बाद मेरा बेटा कुछ ज़्यादा ही समझदार हो गया है। फिर अगले सीन में हम देखते हैं खेम Deep Night क्लब का कंटेंट क्रिएटर बन गया है और क्लब के बारे में सब कुछ अच्छी बात है कि वह कितना मेहनत करते हैं और यहाँ पर कोई गलत काम नहीं होता, ये सब सभी को दिखा रहा था, जिससे सभी के मन से क्लब के बारे में डर निकल जाता है और Deep Night क्लब में फिर से लोग आने लगते हैं और सभी होस्ट कस्टमर के साथ एंजॉय करने लगते हैं। तभी क्लब में एक लड़का नशीली चीज़ों का नशा करता है, जिसको खेम पकड़ लेता है और उससे पूछता है कि किसने उसको यहाँ पर ये सब करने के लिए भेजा है।
पर खेम उससे कुछ बुलवा पाता, इससे पहले क्लब में पुलिस आ जाते हैं और वह लड़का भाग जाता है। पर पुलिस सभी होस्ट के साथ साथ कस्टमर को भी इरिटेट करते हैं, जिससे फ्रे और खेम फिर से परेशान हो जाते हैं। तो खेम परेशान होकर बैठा हुआ था और वेला खेम के लिए स्नैक्स लेकर आता है, क्योंकि उसको पन से पता चला था कि खेम को फ्राइज के साथ सोडा पीना बहुत ही ज़्यादा पसंद है। तो खेम को परेशान देखकर वेला उससे कहता है कि उसे इतना परेशान नहीं होना चाहिए, उसने क्लब के लिए बहुत ही अच्छा काम किया है। तो यहाँ पर भी खेम और वेला रोमांस करते हैं, जिसको कोई देख लेता है, पर पता नहीं क्यों सभी इन सब इंसिडेंट के लिए खेम को जिम्मेदार मानते हैं और उसके साथ झगड़ा करने लगते हैं। तो पीडाई सभी को बता देते हैं कि खेम मिस फ्रे का बेटा है, तो इन सब का जिम्मेदार खेम हो ही नहीं सकता। खेम की सच्चाई जानकर सभी बहुत ही हैरान हो जाते हैं, पर तभी केन खेम से कहता है, तो क्या खेम क्लब के ओनर का बेटा है, इसीलिए वो कोई भी रूल तोड़ सकता है? अब केन की बात सुनकर सभी हैरान हो जाते हैं। तो केन सबको बता देता है कि खेम और वेला एक दूसरे को डेट कर रहे हैं। अब केन की बातों का कोई भी कोई रिप्लाई नहीं देता, क्योंकि एक दो लोगों को छोड़कर सभी इस बारे में जानते थे। पर पीदाई खेम और वेला को फ्रे के पास जाने को कहते हैं इस बारे में बात करने के लिए। तो वेला मिस फ्रे से उनके क्लब के रूल तोड़ने के लिए माफ़ी मांगते हैं। इस पर मिस फ्रे कहती है, वेला को सॉरी कहने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि खेम ने उस बारे में उन्हें पहले ही बता दिया है, तो वो इस मामले को हैंडल कर लेगी। इसके बाद जब खेम वेला को घर छोड़ने जाता है तो वेला को परेशान देखकर खेम वेला का हाथ पकड़कर उससे कहता है, तुम परेशान मत होना, चाहे जो हो जाए मैं तुमसे कभी ब्रेकअप नहीं करूँगा। खेम की ये बात सुनकर वेला बहुत ही रिलैक्स फील करता है। पर जब वह अगले दिन क्लब में जाता है तो केन वेला से कहता है, तुम फिर से यहाँ पर क्या कर रहे हो? मैडम फ्रे ने तुमसे कल कुछ नहीं कहा, या तुम उसके बेटे के बॉयफ्रेंड हो इसलिए तुम कुछ भी कर सकते हो। पैसे वाला बॉयफ्रेंड होना भी कितनी अच्छी बात है, इससे प्यार भी खरीदा जा सकता है। तो खेम की ऐसी बातें सुनकर वेला को बहुत ही बुरा लगता है, पर वो केन से कुछ नहीं कहता। पर केन की ऐसी बातों से सेजी को भी बहुत बुरा लगता है, इसलिए वो केन से पूछता है, तुम ऐसे कैसे वेला से बात कर सकते हो? तुमने ही तो कहा था रूल नंबर फाइव सबसे बेकार रूल है, तो तुम अब वेला को ऐसे कैसे बोल सकते हो? तो केन कहता है, मैं चाहता था वेला यहाँ से चला जाए ताकि नंबर वन पोजीशन तुम्हारा हो जाए। केन की बात सुनकर सेजी गुस्सा हो जाता है और केन से कहता है, ऐसे मुझे नंबर वन बनाना चाहते हो तुम? फिर तो जब तुम्हें नंबर वन बनना होगा तो तुम मेरे साथ भी ऐसा ही करोगे। सेजी की बात सुनकर केन कहता है कि वो ऐसा कुछ नहीं करेगा क्योंकि वो सेजी से प्यार करता है। क्यों सेजी उस पर भरोसा नहीं करता? तो सेजी कहता है, मैं कैसे भरोसा करूँ तुम पे, तुम तो प्यार का मतलब ही नहीं समझते हो, वरना जो प्यार में है तुम उसे ऐसे हर्ट नहीं करते। यह कहकर सेजी वहाँ से चला जाता है और केन कुछ भी नहीं बोल पाता। पर ये सब खेम और पन देख लेता है। तो खेम वेला के पीछे जाना चाहता था, पर पन खेम को यह कहकर रोक देता है कि वेला बहुत ही स्ट्रांग है, वो खुद को संभाल लेगा, पर तुम अभी क्लब में हो रहे प्रॉब्लम को ठीक करने की कोशिश करना चाहिए। उधर क्लब में फिर से इन्वेस्टिगेट करने के लिए पुलिस आ जाते हैं, जिसको फ्रे रोकने की कोशिश तो करती है, पर पुलिस वाले उनकी कोई बात नहीं सुनते और अंदर चले जाते हैं और उनके पीछे पीछे सोइनांग भी आ जाती है, जिसको फिर दरवाजे पर रोक देती है। तो शायद इन सब के पीछे सोइनांग का हाथ हो सकता है। देखते हैं क्या है सच्चाई। ओके गाइस, आज के वीडियो में बस इतना ही। मिलते एक नए spoiler के साथ, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।